हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल Exam Is On पे। तो एक बार फिर से मैं हाजिर हूँ 23 दिसंबर 2020 के इंपॉर्टेंट इवेंट्स के साथ। आप पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा क्योंकि लास्ट में आपको दो क्वेश्चंस के जवाब देने हैं। आज का पहला क्वेश्चन है, नेशनल मैथमेटिक्स डे ये किस डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो नेशनल मैथमेटिक्स डे ये हर वर्ष 22 दिसंबर को ऑब्जर्व किया जाता है। कब? 22 दिसंबर को। जो श्रीनिवास रामानुजन थे, इंडिया के जाने माने गणितज्ञ, उनकी याद में यानी उनकी बर्थ एनिवर्सरी को सेलिब्रेट करने के लिए हर बार 22 दिसंबर को नेशनल मैथमेटिक्स डे ऑब्जर्व किया जाता है। फर्स्ट टाइम में 2012 में ऑब्जर्व किया गया था। 2012 को इंडिया ने नेशनल ईयर ऑफ मैथमेटिक्स घोषित कर दिया था, तो आपको ये भी पता होना चाहिए। रिसेंटली श्रीनिवास रामानुजन की याद में Ramanujan prize for young mathematician किसको दिया गया है? कैरोलिना अराउजो को, जो कि ब्राज़ील से बिलोंग करती हैं। तो ये सारे फैक्ट याद रखिएगा। नेशनल मैथमेटिक्स डे 22 दिसंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2020 के लिए BBC sport personality of the year किसको डिक्लेयर किया गया है? तो 2020 में BBC sport personality of the year बने हैं लुइस हैमिल्टन। कौन? Lewis Hamilton. ये देखिए, ये हैं लुइस हैमिल्टन, यूके से बिलोंग करते हैं और फार्मूला वन के लिए मर्सिडीज के ड्राइवर हैं लुइस हैमिल्टन। इनको 2020 का BBC sport personality of the year announce किया गया है। इससे पहले यानी कि 2019 में बेन स्टोक्स को BBC sport personality of the year घोषित किया गया था। तो आपको पता होना चाहिए लुइस हैमिल्टन को 2020 में BBC sport personality of the year का अवार्ड मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, status of leopard in India 2018 की रिपोर्ट के अनुसार इंडिया में जो लेपर्ड की पॉपुलेशन है वो सबसे ज़्यादा किस स्टेट में है? तो रिसेंटली हमारे जो इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं प्रकाश जावड़ेकर, उन्होंने 2018 के लिए status of leopard in India report को रिलीज़ किया है। इसमें मैक्सिमम लेपर्ड पाए गए हैं एमपी में। कहाँ पर? इंडिया में सबसे ज़्यादा तेंदुए पाए गए हैं एमपी में। टोटल 3420 वो 22 सबसे ज़्यादा लेपर्ड पाए गए हैं एमपी में। सेकंड नंबर पर कर्नाटका है और थर्ड है महाराष्ट्र में। 2018 की स्टेटस ऑफ लेपर्ड रिपोर्ट के अनुसार इंडिया में लेपर्ड की टोटल पॉपुलेशन हो गई है 12,852। कितना? 12,852, जो कि 2014 के सेंसस के अनुसार थी 7,960। तो देखा जाए इंडिया में लेपर्ड की पॉपुलेशन 60% बढ़ गई है। जो wild life institute of India है उसने इंडिया के फील्ड में यानी इंडिया का जितना भी ज्योग्राफिकल एरिया है वहाँ पर लेपर्ड की पॉपुलेशन को काउंट किया है और इस रिपोर्ट को रिलीज़ किया है प्रकाश जावड़ेकर ने। याद रखिएगा 12,852 इंडिया में लेपर्ड की पॉपुलेशन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंडिया किस कंट्री के साथ मिलकर high speed guard boat manufacturing project को सेटअप कर रहा है? तो इंडिया वियतनाम के साथ मिलकर, किसके साथ मिलकर? वियतनाम के साथ मिलकर एक high speed guard boat manufacturing project लगा रहा है। रिसेंटली इंडिया और वियतनाम के बीच में वर्चुअल मीटिंग की गई थी, ये बायलैटरल मीटिंग थी। इंडिया की तरफ से पीएम मोदी ने पार्टिसिपेट किया और म्यांमार की तरफ से, सॉरी वियतनाम की तरफ से जो वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर हैं एच ई नगुयम जुआन फैंक, अजीब सा नाम है, जो भी हैं वियतनाम के प्राइम मिनिस्टर, उन्होंने पार्टिसिपेट किया। दो प्रोजेक्ट पे बात हुई इस दौरान। पहला तो है joint vision for peace prosperity and people का डॉक्यूमेंट अडॉप्ट किया गया और दूसरा कहा गया कि high speed guard boat manufacturing project लगाया जाएगा इंडिया और वियतनाम द्वारा ज्वाइंटली। इसी दौरान यानी इसी वर्चुअल मीटिंग के दौरान इंडिया ने first high speed guard boat hand over की है वियतनाम को। वियतनाम की बात करें तो वर्ल्ड का first gold plated hotel Vietnam की कैपिटल हनोई में ओपन किया जा रहा है। तो कैपिटल मैंने आपको बता दिया वियतनाम की हनोई। करेंसी क्या है यहाँ की? डोंग। तो आप इतना जरूर याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नए इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 2020 के अनुसार जो मेट्रो सिटी में नए कनेक्शन की लिमिट है या फिर कितने समय में मेट्रो सिटी में नए कनेक्शन हो जाने चाहिए, तो हमारे यूनियन मिनिस्टर जो आर के सिंह हैं उन्होंने इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 2020 नोटिफाई कर दिए हैं। इस रूल्स के अनुसार जितनी भी मेट्रो सिटीज़ हैं इंडिया की, वहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन यानी जो नया इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन है वो मैक्सिमम सेवन डेज़ में, सेवन डेज़ में हो जाना चाहिए। और अगर उसके बाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है तो फिफ्टीन डेज़ में, वहीं अगर रूरल एरियाज़ में है तो नए इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन थर्टी डेज़ में मैक्सिमम हो जाना चाहिए। ये हमारे न्यू इलेक्ट्रिसिटी रूल्स में बताया गया है। उसके अलावा अगर twenty four into seven electricity supply नहीं होती है, जो डिस्कॉम्स होंगी उनका पेनल्टी लगाई जाएगी। साथ ही साथ नए इलेक्ट्रिसिटी रूल के तहत एक सी जी आर एफ सेटअप किया जाएगा। C D C G R F मतलब कंज्यूमर ग्रीवेंस रिड्रेसल फोरम। इस सी जी आर एफ के द्वारा किसी भी शिकायत का फोर्टी फाइव में, फोर्टी फाइव डेज़ में निपटान करना है। तो रिसेंटली हमारे आर के सिंह जो कि यूनियन पावर मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 2020 रिलीज़ किए गए हैं और ये इलेक्ट्रिसिटी रूल्स 2020 इलेक्ट्रिसिटी एक्ट 2003 के अंतर्गत लॉन्च किए गए हैं या रिलीज़ किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने recently end of session south west monsoon 2020 report release की है। आपको बताना है इस मानसून सीजन के दौरान इंडिया को टोटल एलपीए का कितना परसेंट मानसून जो है मिला है। तो एलपीए मतलब लॉन्ग पीरियड एवरेज। इस समय इंडिया में लॉन्ग पीरियड एवरेज है 89 सेंटीमीटर। इस बार का जो साउथ वेस्ट मानसून था 2020 का उससे इंडिया को एलपीए का 109%, कितना 109% मानसून मिला है। तो देखा जाए थर्ड हाईएस्ट रेनफॉल है इस एलपीए के जो पीरियड है उसमें। एलपीए का पीरियड इस समय इंडिया में कितना यूज़ हो रहा है, 1961 से लेकर 2010 का जो एवरेज रेनफॉल है उसको कहा जाता है एलपीए। इस समय एलपीए है इंडिया का 89 सेंटीमीटर और इस बार जो साउथ वेस्ट मानसून से बारिश हुई है इंडिया में वो हुई है 109%। तो ये जरूर याद रखिएगा, क्योंकि ये आईएमडी इंडियन मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट ने end of session south west monsoon 2020 report जारी की है। तो इसके विषय में जान लेते हैं। आईएमडी की स्थापना हुई थी 1975 में। हेडक्वार्टर इसका न्यू दिल्ली में है और डायरेक्टर जनरल कौन है? मृत्युंजय मोहपात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डोनाल्ड ट्रंप द्वारा रिसेंटली लीजन ऑफ मेरिट से किसको सम्मानित किया गया है? तो लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड से सम्मानित किया गया है पीएम मोदी को। किसको? पीएम मोदी को डोनाल्ड ट्रंप द्वारा लीजन ऑफ मेरिट अवार्ड से सम्मानित किया गया है। देखिए जाते जाते जो डोनाल्ड ट्रंप हैं उन्होंने पीएम मोदी को भी इस अवार्ड से सम्मानित कर दिया है। हालांकि जो क्वाड ग्रुप के मेंबर हैं यानी कि ऑस्ट्रेलिया, जापान और इंडिया, ये जो है ऑस्ट्रेलिया और जापान के प्राइम मिनिस्टर को पहले ही लीजन ऑफ मेरिट मिल चुका था। अब इंडिया की बारी थी तो इंडिया के प्राइम मिनिस्टर मोदी, इनको भी लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित कर दिया गया है। लीजन ऑफ मेरिट मतलब, लीजन ऑफ मेरिट का मतलब ये होता है कि हमारे पीएम मोदी को अब degree of chief commander provide कर दी गई है अमेरिका द्वारा। तो आप देखिएगा recently Indian prime minister Narendra Modi को अमेरिका द्वारा लीजन ऑफ मेरिट से सम्मानित किया गया है। ये जो डोनाल्ड ट्रंप हैं ये फोर्टी फिफ्थ प्रेसिडेंट हैं यूएस के। इसके बाद अब फोर्टी सिक्स प्रेसिडेंट कौन बनेंगे? जो बिडन। यूएस में जो प्रेसिडेंट का कार्यकाल होता है, टेन्योर होता है, वो फोर ईयर का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रुपे सेलेक्ट ये एक कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड है। आपको बताना है किस इंडियन बैंक द्वारा लॉन्च किया जा रहा है। तो रुपे सेलेक्ट जो कि एक कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड है, इसको CBI central bank of India द्वारा लॉन्च किया जा रहा है एनपीसीआई की मदद से। National payment corporation of India के साथ मिलकर central bank of India RuPay select नाम का एक डेबिट कार्ड लॉन्च कर रहा है। रुपे सेलेक्ट जो कि एक कॉन्टैक्टलेस डेबिट कार्ड होगा। Contactless debit card near field communication technology पर काम करते हैं। रिसेंटली आरबीआई ने जो कॉन्टैक्टलेस पेमेंट की लिमिट है उसको 2000 से बढ़ाकर 5000 रुपये तक कर दिया है। कॉन्टैक्टलेस जो डेबिट कार्ड होते हैं उसमें क्या होता है, आपको आ, पिन नहीं डालना पड़ता है। तो आप देखिएगा कुछ समय पहले ही सेंट्रल बैंक का 110 यानी 110वां फाउंडेशन डे मनाया गया है। उसी दिन ये रुपए सेलेक्ट कार्ड लॉन्च किया गया है। सेंट्रल बैंक की बात करें तो 1911 में इसकी स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है मुंबई में और सेंट्रल बैंक के एमडी एंड सीईओ कौन है? पल्लव मोहपात्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रिसेंटली इंडिया और जापान के बीच में संवाद कॉन्फ्रेंस हुई थी जिसको पीएम मोदी द्वारा एड्रेस किया गया था। आपको बताना ये संवाद कॉन्फ्रेंस का कौन सा एडिशन था? तो रिसेंटली इंडिया और जापान के बीच में संवाद कॉन्फ्रेंस का छठवां एडिशन, कौन सा? छठवां एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया था जिसको पीएम मोदी ने संबोधित किया। इस दौरान पीएम मोदी ने कहा कि एक लाइब्रेरी सेटअप करनी चाहिए जो कि traditional Buddhist literature and scriptures पर आधारित होगी। तो traditional Buddhist literature and scriptures पर एक डिजिटल लाइब्रेरी सेटअप की जानी चाहिए, ऐसा पीएम मोदी ने कहा है सिक्स संवाद कॉन्फ्रेंस में। ये जो संवाद कॉन्फ्रेंस है इंडिया और जापान के बीच में होती है, 2015 में शुरुआत की गई थी इसकी बोधगया बिहार से। इस बार की जो संवाद कॉन्फ्रेंस है इसको वर्चुअली ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। तो पीएम मोदी ने इसको एड्रेस किया है जिसमें इन्होंने बताया है बुद्धिस्ट लिटरेचर पर एक डिजिटल लाइब्रेरी बननी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। I O I O R A Indian Ocean Rim Association का ट्वेंटियथ एडिशन, इसके काउंसिल की मीटिंग कि, किसके द्वारा हेड किया गया है? तो I O R A Indian Ocean Rim Association की काउंसिल की मीटिंग को रिसेंटली यू ए ई, किसने? यू ए ई ने हेड किया है। इस समय जो आई ओ आर ए है इसकी प्रेसिडेंसी या फिर चेयरमैनशिप यू ए ई के पास है, यूनाइटेड अरब अमीरात के पास। तो 2020 में इसका 20वां एडिशन ऑर्गेनाइज किया गया है जिसको हेड किया है यू ए ई ने। इस मीटिंग का थीम क्या था? तो जो ट्वेंटियथ एडिशन हुआ है आई ओ आर ए मीटिंग का, इसका थीम था promoting a shared destiny and path to prosperity in the Indian Ocean region. क्या था theme? Promoting a shared destiny and path to prosperity in the Indian Ocean. ये इस बार की आई ओ आर ए मीटिंग का थीम था। देखिए इस मीटिंग के दौरान जो श्रीलंका है उसको 2021 से 23 के सीज़न के लिए आई ओ आर ए की वाइस प्रेसिडेंसी दे दी गई है। हालांकि प्रेसिडेंस जो रहेगा यानी प्रेसिडेंट जो रहेगा वो यू ए ई ही रहेगा। आई ओ आर ए की बात करें इंडियन ओशन रिम एसोसिएशन, तो रिसेंटली फ्रांस आई ओ आर ए का ट्वेंटी थर्ड मेंबर बना था। आई ओ आर ए का हेडक्वार्टर कहाँ है? तो मॉरिशस में यहाँ पे देखिएगा। और वर्तमान में इसकी प्रेसिडेंटी है, प्रेसिडेंसी है किसके पास? यू ए ई के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है कोलोग्ने बॉक्सिंग वर्ल्ड कप जो 2020 हुआ है, इसमें इंडिया ने कितने गोल्ड मेडल जीते हैं? तो कोलोग्ने बॉक्सिंग वर्ल्ड कप जो जर्मनी में ऑर्गेनाइज किया गया है, इसमें इंडिया ने टोटल तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। कितने? तीन गोल्ड मेडल जीते हैं। टोटल मेडल इंडिया ने जीते हैं नाइन, जिसमें से तीन हैं आपके गोल्ड मेडल, दो हैं आपके सिल्वर मेडल और चार हैं आपके ब्रॉन्ज। तो ये टोटल नाइन मेडल हो गए हैं जो इंडिया ने Cologne boxing world cup championship में जीता है, जो कि जर्मनी में ऑर्गेनाइज की गई है। इसमें देखिए दो लोग हैं, एक है सॉरी तीन लोग हैं। अमित पंघाल, ये 52 केजी कैटेगरी में है, हरियाणा से बिलोंग करते हैं, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है।
मनीषा मौन, ये 57 केजी की कैटेगरी में फाइट करती हैं, ये भी हरियाणा से बिलोंग करती हैं, इन्होंने गोल्ड मेडल जीता है। और तीसरी है सिमरनजीत कौर, ये 60 केजी कैटेगरी से बिलोंग करती हैं और पंजाब से बिलोंग करती हैं, आप इन्हें याद रखिएगा। ये जो कोलोग्ने बॉक्सिंग वर्ल्ड कप है इसको ऑर्गेनाइज किसने किया है? तो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन इसने ऑर्गेनाइज किया है। इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन की बात करें तो 1946 में स्थापना हुई थी, हेडक्वार्टर है लुसाने स्विट्जरलैंड में। और रिसेंटली इसके नए प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट हुए हैं? उमर क्रेमलेव, जो कि रशिया से बिलोंग करते हैं, वो इंटरनेशनल बॉक्सिंग एसोसिएशन के नए प्रेसिडेंट अपॉइंट हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2022 का एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट किस कंट्री द्वारा होस्ट किया जाएगा? तो 2022 का Asia cup cricket tournament Pakistan द्वारा होस्ट किया जाएगा। किसके द्वारा? पाकिस्तान द्वारा। कुछ दिन पहले मैंने आपको पढ़ाया था कि 2021 का एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट कौन होस्ट करेगा, तो श्रीलंका मैंने आपको बताया था। अब 2022 का भी आ गया है। देखिए मैं बता दूं, इससे पहले यानी जो 2018 में एडिशन हुआ था उसको यूएई ने होस्ट किया था, तब इंडिया ने इसको जीता था। हर दो साल में ये ऑर्गेनाइज होता है, तो 2020 में होना था, लेकिन 2020 में पाकिस्तान में होना था तो वो कैंसिल कर दिया गया। तो अब ऐसा कहा गया कि 2021 में श्रीलंका में करेंगे और जो ये 2020 का होना है ये पाकिस्तान में 2022 में किया जाएगा। तो आप देखिएगा एशिया कप क्रिकेट टूर्नामेंट, इसको एसीसी ऑर्गेनाइज करता है, Asian cricket council. Asian cricket council की बात करें तो 1983 में इसकी स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है कोलंबो श्रीलंका में। वर्तमान में एसीसी क्रिकेट काउंसिल यानी एशियन क्रिकेट काउंसिल के चेयरपर्सन कौन है? अमिताभ चौधरी। नीति आयोग वालों की बात नहीं करता हूँ मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फेमस पर्सनालिटीज़ रिसेंटली जिनका निधन हो गया। पहले है मोतीलाल वोरा, ये देखिए जाने माने राजनीतिज्ञ पॉलिटिशियन थे, कांग्रेस पार्टी से बिलोंग करते थे मोतीलाल वोरा, रिसेंटली इनका निधन हो गया। आप ये याद रखिएगा कि दो बार एमपी के ये चीफ मिनिस्टर रह चुके थे मोतीलाल वोरा। उसके अलावा एक बार यूपी के गवर्नर भी रह चुके थे मोतीलाल वोरा, रिसेंटली इनका निधन हो गया। दूसरे कौन है? नॉर्मन एब्रामसन, ये देखिए नॉर्मन एब्रामसन यूएस से बिलोंग करते थे और इनको father of modern wireless network कहा जाता है। क्या? Father of modern wireless network Norman Abramson का निधन हो गया है, जो यूएस से बिलोंग करते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, recently FIU financial intelligence unit ने किस पेमेंट गेटवे पर 96 लाख की पेनल्टी लगाई है मनी लॉन्ड्रिंग के चलते? तो FIU financial intelligence unit ने रिसेंटली पेपल पर, किसको? पेपल पर, जो कि अमेरिका का एक ऑनलाइन पेमेंट गेटवे सिस्टम है, इस पर 96 लाख की पेनल्टी लगाई है। ऐसा पाया गया है कि ये मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व थे पेपल, तो इसको देखते हुए छियानवे लाख की छियानवे लाख की पेनल्टी लगाई है फाइनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट द्वारा।
Financial intelligence unit finance ministry के तहत कार्य करता है। 2004 में इसको सेटअप किया गया था। और फिनेंशियल इंटेलिजेंस यूनिट के डायरेक्टर कौन है? पंकज कुमार मिश्रा। एफआईयू ने पेपल पर पेनाल्टी लगाई है। तो पेपल 1998 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर तो आपको पता ही है, यूएस के कैलिफोर्निया में होगा। और सीईओ कौन है? डैनियल चुलमान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मास्टर कार्ड के साथ मिलकर प्राइवेट प्राइम क्रेडिट कार्ड को किस इंडियन बैंक ने लॉन्च किया है? तो प्राइवेट प्राइम क्रेडिट कार्ड इसको लॉन्च किया है यस बैंक ने। किसने? यस बैंक ने। इसका नाम होगा Yes private prime credit card. इसको मास्टर कार्ड के साथ मिलकर लॉन्च किया गया है। किसने? यस बैंक ने। जो अल्ट्रा हाई नेट वैल्यू वाले कस्टमर्स होंगे उनको ये क्रेडिट कार्ड प्रोवाइड किया जाएगा। तो आप देखिएगा ये जो क्रेडिट कार्ड होगा अनलिमिटेड एक्सेस प्रोवाइड करेगा इंटरनेशनल और डोमेस्टिक एयरपोर्ट पर, एयरपोर्ट्स पर। तो प्राइवेट प्राइम क्रेडिट कार्ड को यस बैंक लॉन्च करेगा मास्टर कार्ड के साथ मिलकर। यस बैंक के बारे में तो हम लोग बहुत पढ़ चुके हैं, मास्टर कार्ड के विषय में पढ़ लेते हैं। 1966 में स्थापना हुई थी। हेडक्वार्टर है इसका न्यूयॉर्क में और सीईओ कौन है? अजय पाल सिंह बंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूएस बेस्ड एक पेमेंट प्रोसेसर है जिसका नाम है पोयंट। आपको पता है इसको किसके द्वारा एक्वायर किया गया है? तो पोयंट को एक्वायर किया गया है गोडैडी। किसके द्वारा? गोडैडी, जो कि एक क्लाउड होस्टिंग फर्म है गोडैडी, इसके द्वारा पोयंट को एक्वायर किया गया है। देखिए पेमेंट को प्रोसेस कैसे किया जाता है, इसके विषय में काम करता है पोयंट। ये जो गोडैडी और पोयंट के बीच में टोटल डील हुई है वो 365 मिलियन डॉलर की हुई है। कितनी? 365 मिलियन डॉलर में पोयंट को एक्वायर कर लिया है गोडैडी ने। गोडैडी की बात करें तो 1997 में स्थापना हुई थी इसकी। हेडक्वार्टर कहाँ है इसका? एरिजोना, यूएस में इसका हेडक्वार्टर है। सीईओ कौन है इसके? अमित भूटानी। और गोडैडी के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? एम एस धोनी। आज का लास्ट क्वेश्चन है, 2021 से जो जेईई मेंस का एग्जाम होता है वो वर्ष में कितनी बार कंडक्ट किया जाएगा? तो जेईई जॉइंट एंट्रेंस एग्जामिनेशन जो इंजीनियरिंग के लिए होता है ऑल ओवर इंडिया लेवल पर, वो 2021 से चार बार, कितनी बार? चार बार ऑर्गेनाइज किया जाएगा। तो अभी तक कितनी बार होता था? दो बार होता था, अब चार बार होगा। तो मार्च, अप्रैल, मई और सितंबर के आसपास, यानी कि चार बार होगा। तो आप देखिएगा, पहले ये फेब में होता था, अब फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, यानी चारों महीने में होगा। तो ये आप देखिएगा, टोटल थर्टीन लैंग्वेजेस में जेईई मेंस का एग्ज़ाम होता है और इस बार यानी 2021 से ये चार बार होगा। जेईई मेंस पहले इसको सीबीएसई कंडक्ट करवाता था, अब इसको कौन कंडक्ट करवाता है? नेशनल टेस्टिंग एजेंसी इसको कंडक्ट करवाता है। तो आप जरूर याद रखिएगा, JEE mains national testing agency द्वारा 2021 से चार बार कंडक्ट किया जाएगा। ये आज की वीडियो से क्वेश्चन है। I hope कि आप इन दोनों का जवाब दे पाएंगे। जल्दी ही मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय एंड जय हिंद।